Hello friends, welcome to scorepoint. आज अपन इस वीडियो में डिस्कस करते हैं थ्री डी का topic Angel between two line के बारे में। Angel between two line, तो देखो थ्री डी का मैं डायग्राम बनाता हूं। सबसे पहले ये लीजिए, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये आपका जेड एक्सिस, ये ओरिजिन पॉइंट, ठीक है ना। यहां से मैं एक लाइन बनाता हूं, ये लाइन ले लीजिए आप एल वन, ये लाइन ले लीजिए आप एल टू, इनके बीच का जो एंगल है वो थीटा ले लीजिए, ठीक है। चलिए सबसे पहले मैं कार्टेशियन फॉर्म की बात करूं या वेक्टर फॉर्म देख लीजिए। सबसे पहले वेक्टर फॉर्म की मैं बात करूं तो वेक्टर फॉर्म के अंदर इक्वेशन क्या होती है एल वन की, L one R vector equal to A vector plus में लेमड़ा इंटू बी वेक्टर। अब दो लाइन ले रहे हैं तो आर वन ए वन हो गया और ये आपका बी वन। फिर एल टू लाइन की मैं बात करूं तो R vector equal to A two vector plus mu into B two vector. अब इन दोनों के बीच में जो एंगल होगा थीटा, ठीक है ना, एंगल बिटवीन टू लाइन, तो वो क्या होगा, कोस थीटा इक्वल टू इन दोनों का dot product vector B one dot B two vector upon में दोनों का मॉडुलस। ये लीजिए, ये फॉर्मूला आपको माइंड में रखना है भाई, ठीक है ना। दिख तो रहा है ना आपको, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके अंदर नोट लगा गया आपके, या केस डाल दीजिए, केस फर्स्ट, ठीक है ना। वैसे थीटा है आपका एंगल बिटवीन, ये कोस इधर आएगा तो ये फॉर्मूला बनेगा आपका theta equal to cos inverse B one vector dot B two vector upon में बी वन वेक्टर का मॉडुलस और बी टू वेक्टर का मॉडुलस, ठीक है ना, एक ही बात है। केस नंबर फर्स्ट को देखिए, केस नंबर फर्स्ट की मैं बात करूं तो केस नंबर फर्स्ट में ये दोनों लाइन आपकी क्या है, परपेंडिकुलर। उस कंडीशन के अंदर इस पूरे की वैल्यू किसके इक्वल आएगी, जीरो के इक्वल, यानी B one vector dot B two vector, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या आएगा, जीरो के इक्वल। तब ये दोनों लाइन क्या हो जाएगी, परपेंडिकुलर। ध्यान रखना, ये केस अपन यूज करेंगे, है ना, क्वेश्चन करते वक्त। केस नंबर सेकंड की मैं बात करूं तो सेकंड के अंदर एल वन पैरेलल है एल टू के, तो जो कोलिनियर की कंडीशन होती है वेक्टर के अंदर वो यहां पे लिख दीजिए। तो ये दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो है, तो पैरेलल के अंदर क्या होगा, बी वन वेक्टर किसके इक्वल होगा, lambda into B two vector के, ठीक है ना। ये है वेक्टर फॉर्म के अंदर। अब मैं कार्टेशियन फॉर्म की मैं बात करूं तो कार्टेशियन फॉर्म देखो इसका, Cartesian form C F. Cartesian form के अंदर सबसे पहले equation x minus x one upon में a one, y minus y one upon में b one, z minus z one upon में सी वन। ये आपकी इक्वेशन नंबर फर्स्ट। यहां से मैं एल टू की मैं बात करूं तो x minus x two upon में a two, y minus y one upon में बी टू और z minus z two upon में सी टू। इन दोनों के एंगल की मैं बात करूं तो कोस थीटा इक्वल टू क्या आएगा, इन दोनों का डॉट इन दोनों का मल्टीप्लाई, यानी a one into a two, इन दोनों का multiply b one into b two, इन दोनों का multiply c one into c two. फिर इनका मॉडुलस चाहिए मुझे, तो मैं इस वेक्टर का मॉडुलस करूं, इस वेक्टर का, तो क्या आएगा, root of, root of a one का स्क्वायर, इस बी वन का स्क्वायर और इस सी वन का स्क्वायर, फिर रूट ऑफ ए टू का स्क्वायर, बी टू का स्क्वायर, सी टू का स्क्वायर आ जाएगा। कोस थीटा, अब मैं इस कोस को इधर लेके जाऊं तो बात तो एक ही है वैसे, तो थीटा इक्वल टू कितना आएगा, cos inverse a one into a two plus b one into b two plus c one into c two. तो कितना आएगा, रूट ए वन का स्क्वायर, बी वन का स्क्वायर और सी वन का स्क्वायर।
ए टू का स्क्वायर, बी टू का स्क्वायर और सी टू का स्क्वायर, ये लीजिए, ठीक है। अब वही केस सेम ऊपर वाले कि जब दोनों केस नंबर फर्स्ट, जब दोनों L1 परपेंडिकुलर हो L2 के साथ में, तब क्या केस आएगा, इस पूरे का मल्टीप्लाई, यानी ये पूरा value A one A two plus B one B two plus C one C two, इस पूरे की वैल्यू जीरो की इक्वल। और जब केस सेकंड की मैं बात करूं तो जब L1 परपेंडिकुलर की जगह मैं पैरेलल ले लूं तो क्या आएगा, A1 यानी इन दोनों का रेशियो है ना, ये ध्यान रखना, यहां से जो वैल्यू आएगी ना वो क्या आएगी, यहां से A1 अपॉन में A2, B1 अपॉन में B2 और C1 अपॉन में C2। ये कंडीशन होती है पैरेलल की, इसका भी यूज करेंगे अपन क्वेश्चन के अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। अब मैं यहां पे एक चीज लेता हूं, मान लीजिए इस A1 की जगह ये A1 B1 C1 क्या है, डायरेक्शन रेशियोज, इसकी जगह मैं L1 ले लूं, L2 हो जाए और L3 ले लूं, या M1 के फॉर्म में, सॉरी सॉरी इसको ऐसे मत लो, ये M1 आ जाए और ये N2, ये क्या आ जाए N2 N1, ठीक है ना। और इस A2 की जगह L2, B2 की जगह M2 और C2 की जगह N2 आ जाए, तो L1 M1 M N1, ये L1 लाइन के डायरेक्शन कोसाइन आ जाएंगे, ठीक है ना, ये भी डायरेक्शन रेशियो। तब आपका जो एंगल है ना वो एंगल क्या मिलेगा, cos theta equal to L one into L two, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करवा दीजिए, M one into M two plus N one into N two upon में और रूट ऑफ एल वन का स्क्वायर एम वन का स्क्वायर प्लस एन वन का स्क्वायर, फिर रूट ऑफ एल टू का स्क्वायर एम टू का स्क्वायर और एन टू का स्क्वायर, ये लीजिए। अब केस नंबर में फर्स्ट की मैं बात करूं, केस नंबर फर्स्ट, ये जब परपेंडिकुलर हो तो L one perpendicular to L two हो तो क्या आएगा, L one into L two plus M one into M two plus N one into N two का मल्टीप्लाई जीरो के इक्वल है ना, का मल्टीप्लाई का सम जीरो के इक्वल। और केस नंबर सेकंड की मैं बात करूं तो एल वन पैरेलल है एल टू के, उस कंडीशन में क्या आएगा, क्या आएगा एल वन अपॉन में L two एम वन अपॉन में एम टू और एन वन अपॉन में एन टू, ये लीजिए, ठीक है। ये जब लाइन के डायरेक्शन रेशियो गिवन है तब तो ये कंडीशन आएगी, और जब लाइन के डायरेक्शन कोसाइन गिवन है तब आपकी ये कंडीशन मिलेगी, ठीक है। अब इन्हीं पे बेस आपकी जो जो क्वेश्चन है वो उनको अपन डिस्कस करेंगे तो और बढ़िया से बढ़िया से आपको समझ में आ जाएगा भाई, ठीक है। अब आप वीडियो को पॉज करके इसको कंप्लीट नोट डाउन कर लेना और क्वेश्चंस के बारे में अपन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।